बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है डियर स्टूडेंट्स आप लोग ठीक होंगे। mdcat 2023 से के एडमिशन से रिलेटेड MBBS या BDS सेशन 2023-24 से रिलेटेड चीज़ें हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। रिसेंटली PMDC की तरफ से एडमिशन के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है और इस नोटिफिकेशन के अंदर सारी डिटेल जो कि mdcat MBBS BDS session 2023 और 24 से रिलेटेड है उसको डिटेल के साथ एक्सप्लेन किया गया है, जिसमें टेस्ट डेट, फिर इसके अलावा रजिस्ट्रेशन और बाकी चीज़ों का शेड्यूल, इसके अलावा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, mdcat का रिज़ल्ट, फिर इसके अलावा टेस्ट सेंटर्स और फिर लोकल सेंटर्स की चॉइस वगैरह, फिर पैटर्न कैसा होगा और इसके साथ साथ सब्जेक्ट का वेटेज, डिफ़िकल्टी लेवल, ये सारी चीज़ें और सिलेबस वगैरह इसमें एक्सप्लेन किए गए हैं। आपको बताता चलूँ कि PMDC ने अपनी एक मीटिंग के अंदर डिसाइड किया था कि 2023 का mdcat टेस्ट 27 अगस्त को कंडक्ट किया जाएगा ऑल ओवर the Pakistan, जो कि डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ की तरफ से उसको कंडक्ट करवाया जाएगा। इसके शेड्यूल की बात करें तो रजिस्ट्रेशन जो है वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है सत्रह जुलाई से, सत्रह जुलाई 2023 से, जबकि अगर हम ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो कि टेस्ट के लिए है रजिस्ट्रेशन का सेशन जो एंड होने जा रहा है वो 31 जुलाई 2023 तक होगा। यानी कि जो नॉर्मल रजिस्ट्रेशन है वो 17 जुलाई से 31 जुलाई 2023 तक होगी और इसकी जो नॉर्मल फ़ीस होगी वो 6000 होगी। जबकि इसके अलावा लेट फ़ीस की अगर हम बात करें तो फर्स्ट अगस्त से सेवन्थ अगस्त 2023 ये लेट फ़ीस के लिए जो है वो डिसाइड किया गया है शेड्यूल, यानी यकम अगस्त से सात अगस्त तक लेट फ़ीस के साथ टेस्ट को कंडक्ट किया जा सकेगा। नॉर्मल फ़ीस 6000 है जो कि विद इन नॉर्मल डेट्स जो है वो पे की जाएगी। जबकि अगर लेट फ़ीस की बात की जाए जो कि लेट रजिस्ट्रेशन के लिए, तो वो 9000 होगी। दोनों ही रिफ़ंडेबल हैं, यानी कि दोबारा वापस नहीं होगी। एक बार अगर अदा कर दी जाएगी तो इनको वापस नहीं किया जाएगा, स्टूडेंट चाहे टेस्ट कंडक्ट करे या ना करे। इसके अलावा इंटरनेशनल स्टूडेंट्स जो हैं, जो कि इंटरनेशनल एग्जामिनेशन सेंटर्स पर अपना टेस्ट कंडक्ट करेंगे, उनके लिए जो नॉर्मल रजिस्ट्रेशन फ़ीस है वो 100 यूएस डॉलर, जबकि अगर लेट फ़ीस की बात करें तो वो 150 यूएस डॉलर होंगे। इसके अलावा नेक्स्ट अगर हम बात करें तो 10 बजे ट्वेंटी सेवन्थ अगस्त को संडे बनता है, ये 10 बजे तकरीबन टेस्ट जो है वो कंडक्ट किया जाएगा। सत्ताईस अगस्त एतवार के दिन जो है वो 10 बजे ये टेस्ट पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक कंडक्ट किया जाएगा। क्वालिफ़िकेशन या एलिजिबिलिटी क्या है, क्या चीज़ रिक्वायर होगी mdcat टेस्ट अटैम्प्ट करने के लिए? पहली बात कि जितने भी पाकिस्तानी हैं, चाहे वो पाकिस्तान में रहते हैं या फिर इंटरनेशनली किसी भी जगह पे मुकीम हैं, वो ये टेस्ट दे सकते हैं। इस टेस्ट के लिए एफएससी पार्ट वन की मार्कशीट यानी कि रिज़ल्ट चाहिए होगा, जबकि ओ लेवल और ए लेवल के जो स्टूडेंट्स हैं वो अपना ट्रांसक्रिप्ट अपने रिस्पेक्टिव कॉलेज की तरफ से अदा करके अपने आप को जो है वो रजिस्टर कर सकते हैं। mdcat जो है वो एक ही बार स्टूडेंट को साल में एक बार अटैम्प्ट करने के लिए अलाउ किया जाता है। इसके अलावा अगर हम इसके रिज़ल्ट के वैलिडिटी की बात करें तो एक बार दिया जाने वाला जो टेस्ट है वो तीन साल तक वैलिड होगा, जबकि पिछला जो दिया हुआ टेस्ट होगा वो इस नेक्स्ट ईयर में दिए जाने वाले टेस्ट के लिए या एडमिशन के लिए काफ़ी नहीं होगा। इसके अलावा अगर हम बात करें कि अगर एक स्टूडेंट ने लास्ट टाइम टेस्ट दिया है और उसमें उसके जो मार्क्स हैं वो कम आए हैं, नेक्स्ट ईयर वो दोबारा से टेस्ट देता है और उसके मार्क्स ज़्यादा आए हैं, तो ज़्यादा मार्क्स वाला जो टेस्ट है वो वैलिड होगा और उसी बेस पर वो अपना जो एडमिशन है mdcat के लिहाज से डेंटल कॉलेज में या mbbs के लिए वो ले सकेगा। अगर हम टेस्ट के लिए सिटीज़ या स्टेशंस की बात करें तो इस्लामाबाद, पंजाब, सिंध, के पी के, साथ जम्मू कश्मीर, बलूचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान, मुख्तलिफ़ शहरों में जो है वो इन सूबों के मुख्तलिफ़ शहरों में टेस्ट सेंटर्स कायम किए गए हैं। जबकि अगर हम इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की बात करें तो वो सऊदी अरेबिया, रियाज टेस्ट दे सकते हैं। जबकि इसके अलावा अगर हम बात करें सेकंड पॉइंट के इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए तो वो दुबई सेंटर बनेगा जो कि यूएई में बनता है। इसके अलावा अगर हम लोकल सेंटर्स की चॉइस की बात करें तो ज़्यादातर यही प्रेफर करवाया जाएगा, या यूँ कह लें कि कंडीशन है कि स्टूडेंट्स जो है वो मोस्टली उन सेंटर्स को, उन स्टेशंस को प्रेफर करें जो उनको करीब तरीन पड़ते हैं, ताकि वो आसानी से अपने टेस्ट तक पहुंच सकें। पैटर्न कैसा होगा टेस्ट का, हमें पता है कि 200 एम सी क्यूज़ पर मुश्तमिल ये एम सी क्यूज़ टाइप टेस्ट होगा जो कि सारा का सारा इंग्लिश लैंग्वेज में होगा, जिसमें different subjects biology, chemistry, physics, English, logical reasoning वगैरह शामिल होंगे। बायोलॉजी के 68 एम सी क्यूज़ होंगे, केमिस्ट्री 54, फिज़िक्स 54, इंग्लिश की बात करें तो 18 M C Qs, logical reasoning 6 और टोटल इस तरह 200 एम सी क्यूज़ होंगे। डिफ़िकल्टी लेवल की बात करें तो 20% जो है वो इसमें डिफ़िकल्टी लेवल, मॉडरेट यानी एवरेज 60% होगा और हार्ड की अगर हम बात करें या डिफ़िकल्ट पार्ट की बात करें तो वो 20% होगा।
PMDC इससे पहले अपनी वेबसाइट पर सिलेबस के बारे में एक्सप्लेनेशन दे चुकी है, डिटेल को जो है वो अपलोड कर चुकी है। तो अगर आप लोगों को सिलेबस से रिलेटेड किसी भी किस्म की डिटेल चाहिए तो आप pmdc की वेबसाइट से आसानी से हासिल कर सकते हैं उसको विज़िट करके। इसके अलावा हमारी एक प्रीवियस वीडियो में भी हमने इस mdcat 2023 के सिलेबस से रिलेटेड जो है वो एक्सप्लेनेशन दी थी। आप चाहें तो उस वीडियो को भी विज़िट कर सकते हैं। अप्लाई करने का तरीका क्या होगा? स्टूडेंट्स जो है वो pmdc की वेबसाइट www.pmdc.pk को विज़िट करते हुए अप्लाई कर सकते हैं। अपना पोर्टल बनाएंगे, अपने आप को रजिस्टर registration करेंगे अपनी, और फ़ीस अदा करते हुए जो है वो अपने आप को रजिस्टर कर सकेंगे। तो व्यूअर्स, स्टूडेंट्स, ये सारी वो डिटेल थी जो कि mdcat 2023 के लिए थी, या यूँ कह सकते हैं कि mbbs और bds admission 2023-24 के एडमिशन से रिलेटेड mdcat test की सारी डिटेल थी। तो ये वो सारी चीज़ें थी जिनको हमने इस वीडियो के अंदर एक्सप्लेन किया। ये सारी चीज़ें आप pmdc की वेबसाइट से भी हासिल कर सकते हैं। आप लोग मेहनत कर रहे हैं, मेहनत जारी रखें, उम्मीद के साथ आगे बढ़ते रहें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला एक दिन आपको ज़रूर कामयाब करेगा। दुआओं में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह नई वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक अल्लाह हाफिज़।